तो दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा कि Google पे application से अब loan भी आप ले सकते हैं तो क्या है पुरा जानकारी इस वीडियो को देखते रहे हैं पुरे जानकारी मैं इस वीडियो में देने वाला हूँ तो यहाँ पे देख सकते हैं Google पे नया इंटरफेस आया है जिसमें लिखा गया instant loan up to 8 lakhs तो 8 lakh रुपया तक आप यहाँ से loan ले सकते हैं और कैसे लेना है और क्या-क्या चीज आपको यहाँ पे भरना होगा तो आपको loan मिल जाएगा तो वीडियो को पूरा देखिए क्योंकि मैं इस वीडियो में सभी चीज बताने वाला हूँ आपको एक बाएक करके तो वीडियो को शुरू से अंतक देखिए और चैनल पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देजेगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक जरू कर देजेगा तो जैसे ही अप प्लाइनों पे आप क्लिक करते हैं तो गेट इंस्टेंट के अस डायरक्ट इन्टू यूर बेंक अकॉंट नो पेपर वर्क तो यहां पे आपको कह रहा है कि आपके डायरक्ट बेंक के कॉंट में यह रूपिया चला जाएगा जो भी लोन का एमांट है औ और इस्टेंट आप यहां से दस जार से आठ लाक रूपिया तक ले सकते हैं आपके अकॉंट में आ जाएगा तो यहां देख सकते हैं सी लोन ओफर पे आपको मैं क्लिक करके दिखा देता हूं तो यहां पे आपको ओफर में लोन फ्रॉम डी एम आई फाइनस से द्वारा दिया जाएगा यह लोन और यह आपको six month का रहेगा तो आप यहां से आप ले सकते हैं लोन तो अगर लोन लेना चाहते हैं तो start your application पे क्लिक करना है तो मैं यहां पे क्लिक कर देता हूं और लोन अप्लिकेशन पे आप यहां पे क्लिक करेंगे और यहां देख सकते हैं आपको क्या क्या चीज आपको 500 रुपिया पर मेना के हिसाब से यहां पे जमा करना होगा आपका यह माय जो बनेगा वह मिनमम 500 रुपिया का बनेगा तो यहां पे आपको मैं start your loan application पे क्लिक क करके दिखा देता हूं तो देखिए easy instant loan इस तरह से आपका email अबर और आपका email id आ जाएगा उपर में उसके बाद यहां पे continue पे simple से क्लिक करना है और अपने area का pin code यहां पे डालेंगे जैसे ही pin code डाल देते हैं तो next का option करेंगे next करेंगे उसके बाद आपके समने your pen detail तो आ अगर salary है तो उपरवाले select करेंगे उसके बाद monthly income आपको कम सकम 20,000 रुपया भरना होगा तभी आपको loan अप्रूब होगा तो मैं 20,000 डालके continue पे click करता हूं उसके बाद आपके सामने आपका date of birth आ जाएगा तो जो भी date of birth है आपके pen card या धार card पे उस हिसाब से यहां पे date date of birth डालेंगे तो date of birth में आपको कम सकम 23 साल से 55 साल के बीच होना चाहिए 20-21 वाले को नहीं दिया जाएगा loan यहां पर date of birth डाल लीजेगा और डालने के बाद आपको simple से continue के option पे click कर देना है तो देखिए मैंने यहांपे डाल दिया हूँ और यहांपे address id address कर रहा है तो यहांपे location पर आपको add address पे click करना है address पर जीसे click करेंगे तो जो भी location है वो यहांपे add हो जा시면 पर low ले लेना चाहते है तो हैं आप address died कर सकते एढर्स जैसे ही एर करेंगे उसके बाद आपका सिविल स्कोर चेक किया जाएगा और सिविल स्कोर के हिसाब से आपको दस हजार से आठ लाग रुपे तक लोन दे दिया जाएगा गूगल पे अप्लिकेशन से और यह जो एमॉंट है यह आपके डिरेक्ट बेंगे कोर्ट में आ जाता हैं अगर पूरा वीडियो चाहिए तो कमेंट किजिए और चैनल को सब्सकाब कीजए और वीडियो को लाइक कीजिए और इस त की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को ज़रु सब्सकाब कर द llegó सुद्वाध मिलते अगले वीडियो में अगर आपको कोई भी अगड ड झाल टो